नमस्कार दोस्तों, PET POOJA RECIPES में मैं पूजा एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, हम सभी के साथ कई बार ऐसा होता है कि लंच या डिनर में क्या बनाया जाए समझ नहीं आता, तो ऐसे ही समय के लिए मैं बेसन से बनने वाली एक झटपट सब्जी यहाँ लेके आई हूँ। ये सब्जी है घर में ही तैयार किए गए बेसन के कीमे की सब्जी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और झटपट बन के तैयार हो जाने वाली सब्जी है ये। तो चलिए शुरू करते हैं, पर उससे पहले आप PET POOJA RECIPES को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। besan ka keema बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले एक कप बेसन, जिससे कि हम Keema तैयार करेंगे। इस बेसन में हम डाल लेते हैं नमक स्वादानुसार। नमक के बाद हम डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल लेते हैं और इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब हम डाल लेते हैं आधा चम्मच अजवाइन और अब डाला है आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे के बाद इसमें हम डालेंगे दो पिंच हींग के, दो चुटकी हींग और आधा चम्मच आमचूर पाउडर भी डाल लेते हैं। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ दो चुटकी खाने वाला सोडा या मीठा सोडा भी इसे कहते हैं, आप चाहें तो बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब सारे मसालों को हम हाथ से बेसन में एक बार मिक्स कर लेते हैं। मसाले मिलाने के बाद उंगलियों की सहायता से बेसन के बिल्कुल बीच में एक इस तरह से हम गड्ढा बनाएँगे और उस गड्ढे में हम डालेंगे एक चौथाई कप तेल का मोयन। तो इस तरह से तेल हमने डाल लिया है और अब बेसन में मोयन को हाथों की सहायता से अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो बिल्कुल मसलते हुए हथेलियों में हमें सारे बेसन में मोयन को अच्छे से एक सार करके मिला लेना है। और मोयन हमारा सही लगा है कि नहीं ये हमें कैसे पता चलेगा, हम बेसन को मुट्ठी में एक बार टाइट दबा के देखेंगे। अगर ये मुट्ठी अच्छे से बन जाती है तो मोयन हमारा सही लगा है, बिल्कुल इस तरह से। सारा मोयन मिलाने के बाद अब हम हमारे हाथों में इस तरह से थोड़ा सा पानी लेंगे और उसका छींटा इस तरह से बेसन पे मार देंगे। उसके बाद पानी को इस तरह से हम बेसन में हल्का सा मिक्स करेंगे। यहाँ हम बेसन को हल्का हल्का नम कर रहे हैं, हमें कोई भी टाइट आटा लगा के रेडी नहीं करना है, बस हम besan ka keema बना के तैयार कर रहे हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी का छींटा इस तरह से देके हम बेसन में पानी को मिक्स करते रहेंगे। तो सारे मोयन लगे हुए बेसन में हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा पानी लगा के इस बेसन को नम कर लेंगे। यहाँ हम किसी भी तरह का कोई डो नहीं लगा रहे हैं, बस Keema हम रेडी कर रहे हैं। तो फिर से थोड़ा सा पानी हाथ में लेके बेसन में छींटा देंगे और इसको इस तरह से पानी के साथ बेसन को मिक्स कर लेंगे। फिर से थोड़ा सा पानी हम लेते हैं और बेसन पे इस तरह से छांट के फिर से इसे मिक्स कर देते हैं। तो इसी तरह से हमें सारा बेसन रेडी कर लेना है।
बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए, पानी लगा लगा के मैंने बेसन को हल्का सा नम कर लिया है और बिल्कुल चूरा चूरा है ये बेसन इस तरह से। आप देख रहे हैं जैसा वीडियो में हमें बिल्कुल ऐसा ही टूटा टूटा सा मोयन लगा हुआ हल्का सा नम बेसन रेडी कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं, हमें कीमे की तरह से भुरभुरा सा बेसन मोयन और पानी लगा के तैयार कर लेना है। अब हम हमारे बेसन के करारे को सेक लेते हैं। तो इसे सेकने के लिए ढाई बड़े चम्मच देसी घी हम कढ़ाई में गरम कर लेंगे। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं इसे भूनने के लिए, पर घी में इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। और अब ये जो हमने घर पे besan ka keema रेडी करके रखा है, इस कीमे को हम इस देसी घी में लो टू मीडियम फ्लेम पे इस तरह से हिलाते हुए भून लेंगे। बहुत हल्के हाथ से आप हिलाएँ, जिससे कि जो हमने कीमे में दाना बनाया है वो दाना टूटे नहीं। तो बहुत ही हल्के हाथ से इस तरह से चलाते हुए हम बेसन को करारा करारा भून के रेडी कर लेंगे। भूनते भूनते ये देखिए बेसन करछी चलाने में काफ़ी हल्का हो गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है बेसन भूनने की। और पाँच मिनट भूनते हुए मुझे हो गया है ये देखिए क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन हमारा besan ka keema सिक के रेडी हो गया है। तो गैस को अब हम बंद कर लेते हैं और इसको बोल में निकाल लेते हैं। ये देखिए besan ka karara बिल्कुल स्वादिष्ट कीमे की तरह रेडी है। अब इस Keema करी के लिए हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल के गर्म होने पे हम इसमें डालेंगे चार से पाँच लौंग, बड़ी और छोटी इलायची जिनका मुंह खोल लिया है, दो तेज़ पत्ते और आधा चम्मच ज़ीरा। तो ये सारे खड़े मसाले हम गरम तेल में डाल के अच्छे से चटका लेंगे और जब ये मसाले अपना सारा फ्लेवर तेल में छोड़ देंगे तब हम इसमें दो बड़े आकार के प्याज इस तरह से छोटे-छोटे बारीक टुकड़ों में काट के डाल देंगे। अब इन प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेना है और ये प्रोसेस जल्दी हो इसके लिए हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक डालने से प्याज का सारा पानी निकल जाता है और वो बहुत जल्दी आपके ब्राउन हो जाएंगे। तो इस तरह से आपके गैस की भी बचत होगी। तो नमक डाल के हमें अच्छे से प्याज को फ्राई कर लेना है। और अब हम डाल देते हैं इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको भी हम लहसुन के कच्चेपन के चले जाने तक लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इस तरह से चलाते हुए भून के रेडी कर लेंगे। और यहाँ देखिए प्याज अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। तब आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर हम इसमें डाल के बिल्कुल आठ से दस सेकंड के लिए इस तरह से फ्राई कर लेंगे। लाल मिर्च को फ्राई करने के बाद एक कटोरी फिटी हुई गाढ़ी दही मैंने यहाँ ली है। गैस को इस समय हम बंद कर देंगे और बंद गैस में ये एक कटोरी दही हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद करछी की सहायता से इस तरह से फेंटते हुए हम दही को ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे। इस बात का ध्यान रखें गैस इस समय बिल्कुल बंद है।
और बंद गैस में हम इस तरह से दही को ग्रेवी में मिला लेंगे, क्योंकि गैस अगर हमारा चलता रहा तो कई बार क्या होता है, दही के फटने का भी डर रहता है। तो बिल्कुल बंद गैस में हमने दही को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लिया है। अब दोबारा से हम गैस जला के इस ग्रेवी को लो टू मीडियम फ्लेम पे तेल के छूटने तक अच्छे से पका लेंगे। और पकती हुई ग्रेवी में डाल लेते हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही दो चम्मच हम इसमें डालेंगे पिसे हुए धनिए का पाउडर। तो ये दोनों ड्राई मसाले भी मिक्स कर देते हैं। नमक और लाल मिर्च हम पहले से डाल चुके हैं। अब हमें बिल्कुल धीमी आंच पे इस ग्रेवी को बढ़िया पका लेना है। बिल्कुल इस तरह से तीन से चार मिनट पकाने के बाद ये देखिए घी हमारा छूट के पूरी तरह से ऊपर आ गया है, बढ़िया ग्रेवी पक रही है। तो दही की कटोरी को धो के एक बार थोड़ा सा पानी का छींटा हम दोबारा से दे देते हैं और ग्रेवी पका लेते हैं। दो मिनट और हो गए हैं इस ग्रेवी को पकते हुए और ये देखिए अच्छे से भुन गई है ग्रेवी। जो हमने सूखे मसाले डाले थे वो भी भुन के रेडी हो गए हैं और मसाले में जाली पड़ गई है। इसका मतलब ये देखिए जो बीच-बीच में आपको छेद और बबल्स दिख रहे हैं, इसे कहते हैं मसाले में जाली पड़ना। और ये एक साइन होता है कि मसाला आपका कच्चा नहीं है, भुन के रेडी हो गया है। तो अब हम इसमें तरी कर लेते हैं। इसके लिए डेढ़ ग्लास पानी हम इसमें डाल लेते हैं और गैस को इस समय बिल्कुल तेज़ कर दें और एक बढ़िया उबाला इस सब्ज़ी में आने दें। तो गैस तेज़ कर देते हैं। अब देखिए तरी हमारी अच्छे से उबल रही है। तो जो besan ka keema हमने भून के तैयार किया था, ये जो besan ka karara हमने बनाया था, इसको हम हमारी उबलती हुई ग्रेवी में डाल देते हैं। तो ये सारा भुना हुआ बेसन हमने इसमें ऐड कर दिया है। एक बार हिला के अच्छे से इसे तरी में मिक्स कर लें और उसके बाद स्वाद और खुशबू के लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला। तो ये गरम मसाला भी हमने ऐड कर लिया है। अब ढक्कन लगा के धीमी आंच पे दो मिनट के लिए इस सब्ज़ी को हम पकने देंगे। और दो मिनट बाद ढक्कन हटा के हम देखते हैं, ये देखिए कीमे ने अच्छे से ग्रेवी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है। तो गैस को बंद कर लेते हैं और इसे गार्निश कर लेते हैं बारीक कटे हुए हरे धनिए से। और साथ ही इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके। एक बार धनिए और कसूरी मेथी को मिक्स कर लेते हैं और हमारी गर्मा-गर्म बेसन के कीमे की सब्जी को कटोरी में सर्व कर देते हैं। ये देखिए इस गरम-गरम बेसन के कीमे को आप रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं या किसी भी दाल या तरी वाली सब्जी के साथ इसे एज अ सूखी सब्जी टीम अप कर सकते हैं। तो आपके फ्रिज में भी जब कोई सब्जी ना हो तो ज़रूर ट्राई करें ये besan ka karara. और अगर आपको ये सब्ज़ी पसंद आए तो वीडियो के नीचे लाइक का थम्स अप ज़रूर हिट करें। लॉकआउट के इस समय में इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और अच्छा खाना इसी तरह बनाते रहें।